Hi friends, welcome to Ansari29. My name is Shahab Ansari. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आपके ही पूछे हुए कमेंट्स के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं, मैं बहुत सारे मेरे जो वीडियोस है जो यूट्यूब पर अवेलेबल है उनकी अलग-अलग प्लेलिस्ट मैंने अपने चैनल पर बना के रखी हुई। जैसे मैंने fire alarm का कोर्स है उसके एक पूरी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी। उसके पहले मैंने एक सीरीज स्टार्ट किया था, आप जो क्वेश्चन मुझे पूछते हैं और आप चाहते हैं कि मैं उस पर वीडियो बनाऊं, तो मैंने कमेंट बॉक्स क्वेश्चन आंसर करके एक सीरीज़ स्टार्ट किया था जो कि मेरे प्लेलिस्ट में अवेलेबल है। तो मैं उसी सीरीज़ को आगे कंटिन्यू कर रहा हूँ। मैंने आठ वीडियो I think उस पर बना चुके हैं, तो ये मेरा नाइन्थ वीडियो है। तो बेसिकली इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं कि जो आप ही के पूछे हुए क्वेश्चन है। जैसे अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, मेरे पास जो क्वेश्चन आए हुए हैं, मैंने सिर्फ दो व्यूअर्स, दो मेरे सब्सक्राइबर के क्वेश्चंस लिए हुए। ऐसे सेम सिमिलर क्वेश्चंस बहुत सारे मुझे जो है मिलते रहते हैं। जैसे इनका एक क्वेश्चन ये है कि मेरे पैनल, मेरे, मेरे जो पैनल है उसमें चार लूप है और चार लूप में से अर्थ फॉल्ट किस में होगा वो इनको पता करना है, ठीक है। और एक दूसरे मेरे भाई हैं जिन्होंने लिखा है कि ई एस टी थ्री का उनके पास पैनल है और only cable, cable field in cable field में गया है और उसमें, और उसमें केबल कटिंग है, कहाँ से कटिंग है ये नहीं मालूम है और पैनल में कुछ नहीं बता रहा है, पैनल में सिर्फ ground fault दिखा रहा है, लूप थ्री का पैनल भी नॉर्मल दिखा रहा है। तो ऑलमोस्ट इन दोनों का जो, जो कम, जो क्वेश्चंस है वो ground fault के रिलेटेड है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम लोग ground fault को पहले तो कैसे पता करेंगे कि वो कहाँ पर है और उसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे। अगर आपने पता लगा लिया तो आपका 99% जो काम है वहाँ पर ख़त्म हो जाता है। देखिए दोस्तों, ground fault पता करना ये एक, एक चैलेंजिंग टास्क है, बट ये इम्पॉसिबल नहीं है कि आप इसको पता नहीं कर सकते। हाँ, ground fault पता करने के पहले आप लोगों के पास कुछ चीज़ें होना बहुत ज़रूरी है। जैसे जो भी फील्ड में या जो भी साइट पर ground fault आया है इसकी नॉलेज आपको होना चाहिए। नॉलेज इन द सेंस दोस्तों कि आपको उस फील्ड के, उस इस साइट का इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में पता होना चाहिए। जैसे वो साइट में कितने डिटेक्टर्स लगे हुए हैं, ठीक है, लूप आपकी स्टार्ट कहाँ से कहाँ तक हुई है, कितने आपके फ्लोर्स है, अगर सिंगल फ्लोर है तो आपकी लूप स्टार्ट कहाँ से हुई है, कहाँ से घूम के गई हुई है, तो ये चीज़ें का पता होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास एसएलडी है, अगर न्यू साइट है तो जाहिर सी बात है आपके पास एसएलडी होगी, ठीक है। अगर पुरानी साइट हो गई है, जैसे मान लीजिए पाँच साल, छः साल, आठ साल हो गया और एसएलडी नहीं मिल पा रही है साइट टीम के पास, साइट टीम वो जो फैसिलिटी टीम होती है, अगर उनके पास एसएलडी नहीं है लेकिन आपको तो उस पैनल को सॉल्व करना है, उस ट्रबल को सॉल्व करना है, तो आप कैसे करेंगे? तो सबसे पहले, सबसे पहले हम लोग ये समझेंगे कि ground fault जो है वो कहाँ पर है, पैनल में है या आ, फील्ड में है। क्योंकि अभी आपके माइंड में डाउट है कि सर ground fault तो जाहिर सी बात है फील्ड में होगा, लेकिन दोस्तों ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है कि ऐसा नहीं होता है कि हमेशा ground fault फील्ड में होगा। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आपका ground fault पैनल के अंदर भी मौजूद होता है। वो क्यों होता है, कैसा होता है, मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। देखिए, तो चलिए पहले हम लोग समझते हैं, पहले इनका एक क्वेश्चन पहले समझ लेते हैं कि चार लूप का पैनल है, किसमें ground fault होगा, ये सबसे आसान सवाल है, कोई इतना टफ नहीं है उसको पता करना। देखिए अगर आप एक्सपीरियंस रखते हैं, आप न्यू है फील्ड में, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपका चार लूप का पैनल आपको ये नहीं पता है, इंडिकेशन अगर आपके पैनल पर आता है एलईडी का इंडिकेशन, तो बहुत ही आसान है। आप एक काम कीजिए, एक एक करके लूप निकाल दीजिए। जैसे मान लीजिए मैंने फर्स्ट लूप को निकाल दिया, ठीक है, अगर मैंने फर्स्ट लूप को निकाल दिया और उसके बाद भी मेरा जो है आ, अगर पैनल पे ground fault रहता है तो इसका मतलब दो, तीन या चार में होगा। उसी तरह मैं लूप वन को लगा दूंगा, लूप टू को लूप टू को डिस्कनेक्ट करूंगा। हाँ, ये बात का ध्यान रखिए, जब भी आप लूप को निकालेंगे तो आपको मल्टीपल डिवाइस के ट्रबल आना चालू है, डिवाइस मिसिंग, ठीक है, डिवाइस नॉट रिस्पॉन्स, ठीक है, इस तरीके के आपको जो है ट्रबल्स आने चालू जाएंगे। तो आपको उस पर नहीं फोकस करना, आपको सिर्फ इतना देखना है कि आपका जो ground fault का इंडिकेशन है वो बंद हो गया है, या फिर आपका जो ground fault जो लिस्ट में है, जैसे आप स्क्रॉल करके आप देखते हैं, आप कोई भी पैनल ले लीजिए, आप सिंप्लेक्स ले लीजिए, Morley, Honeywell, notifier, E S T three, कोई भी पैनल ले लीजिए, सारे पैनल का जो डिस्प्ले होता है उसमें जो लिखा होता है वो ऑलमोस्ट सेम ही होता है। तो आप जाकर ये देख सकते हैं कि आपका जो ground fault का जो ट्रबल है वो गया या नहीं गया। जिस भी लूप निकालने से, जिस भी लूप निकालने से आपका ground fault चला जाता है, इसका मतलब ये होता है कि आपका ground fault जो है उसी लूप के अंदर है। अब कभी कभी ऐसा होता है दोस्तों कि ground fault पैनल के अंदर ही होता है। ये पता करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। आप एक काम कीजिए, आपके पैनल में जितने भी लूप है, आप सारा जो लूप्स के केबल है वो डिस्कनेक्ट कर दीजिए। लूप्स का केबल डिस्कनेक्ट करना काफ़ी आसान है, उसमें ग्रीन कलर कनेक्टर लगा होता है, आपको जस्ट कनेक्टर को रिमूव करना है। वन टू थ्री फोर, अगर आपके चार लूप है आप चारों लूप को निकाल दीजिए। चारों लूप को निकाल देंगे, मल्टीपल ट्रबल आ जाएगा आपके पैनल पर, आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है। वो सारे जो है डिवाइस मिसिंग के ट्रबल होंगे, नो रिस्पॉन्स के ट्रबल होंगे, जैसे कि मैंने आपको बताया। और फिर आपको आपके पैनल में अगर इंडिकेशन है तो बहुत अच्छी बात है, आपका काम काफ़ी आसान हो जाता है। ground fault का इंडिकेशन अगर ऑफ हो जाता है, इसका मतलब अगर ऑफ नहीं होता है, अगर ऑफ नहीं होता है तो इसका मतलब ये है कि आपका जो ground fault है वो आपके पैनल में ही है। तो उसके लिए फिर आपको सारे पैनल्स की पूरी जो सर्किट बोर्ड है उसको चेक करना है कि उसका केबल कहीं बॉडी से टच तो नहीं हो रहा है, बैटरी का केबल चेक कर लेना है, जो इंटरफेसिंग केबल्स होते हैं जो डिस्प्ले से कनेक्ट किए जाते हैं या जो सप्लाई कार्ड से, जो मदरबोर्ड से सप्लाई पैनल होते हैं, जितने भी पैनल्स के अंदर जितने भी इंटरनल्स जो वायरिंग्स है आपको अच्छे से थरोली चेक कर लेना है। हंड्रेड परसेंट दोस्तों ऐसा ही होता है कि कभी-कभी पैनल का ही कोई केबल जो है टच होता है। मेरे साथ खुद का एक एक्सपीरियंस है सिंप्लेक्स पैनल का कि मैंने खुद जब ये ट्रबल शूट कर रहा था उसमें एक मेरा जो पेन जो केबल था वो ज्वाइंट होकर किसी चीज़ में टच था, इसकी वजह से मेरा ground fault आ रहा था। तो ये तो हो गया सबसे आसान, अगर पैनल पे ही आपका ground fault मिल जाता है तो। लेकिन अगर आपका फील्ड में केबल होता है, फील्ड में अगर आपको ground fault अगर मान लीजिए होता है तो आप उसको किस तरीके से सॉल्व करेंगे। तो चलिए मैं आपको एक छोटा सा सिंपल स्टेप के जरिए से आपको बताता हूं कि हम लोग उसको कैसे सॉल्व करेंगे।
अब दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपको एक एक लूप करके चेक कर लेना है। मान लीजिए आपके लूप वन में ही ground fault है, जैसे आप आपका दो लूप का पैनल है और आपने जो है सेकंड फर्स्ट लूप निकाल दिया, आपका ground fault चला गया, इसका मतलब आपके फर्स्ट लूप में है। तो अब ये लूप होता कैसा है, देखिए मैं आपको सिंपल तरीके से बताता हूँ। अब ये मेरा एक सिंपल सा कनेक्टर्स मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, सिंपल सा यहाँ पर मेरा पॉजिटिव होगा, नेगेटिव होगा, पॉजिटिव होगा, नेगेटिव होगा, ठीक है। ये लूप आउट का केबल मान लीजिए, ये मेरा लूप इन का केबल मान लीजिए, ठीक है, कनेक्टर। अब यहाँ से ये इस तरीके से लूप मेरा चलता है, इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है, पॉजिटिव केबल और ये मेरा नेगेटिव केबल, ठीक है, और इसके बीच में मेरे सारे डिटेक्टर्स होते हैं, ठीक है, ये सारे मेरे डिटेक्टर्स हैं, ओके, ये मेरे डिटेक्टर है। अगर आप दो लोग दोस्तों, अगर आप लोग के पास मिनिमम एक साल का भी एक्सपीरियंस है तो आप ये मेरा जो स्ट्रक्चर मैंने बनाया है ये आपको समझ में आ गया होगा। ये मैंने सिखाने के तौर पर बनाया है। अगर आप एकदम बिल्कुल भी फ्रेशर है और आपको पता ही नहीं है कि ये मैं क्या बना रहा हूँ लूप क्या, तो आप मेरा पिछला वीडियो जाके देख लीजिए, स्टार्टिंग के सारे videos addressable fire alarm system के रिलेटेड वीडियो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये मेरे सारे डिटेक्टर है, वन टू, मान लीजिए मेरा टेंथ नंबर का डिटेक्टर है, ये मेरा जो है फिफ्टीन नंबर का डिटेक्टर है, ये मेरा ट्वेंटी फाइव है, ये मेरा थर्टी है, ये मेरा फोर्टी है, फिफ्टी, इसके बीच में और भी डिटेक्टर्स है, मॉड्यूल्स है, बहुत सारी चीज़ें हैं, सिक्सटी और ये आखिरी मेरा सत्तर, इन टोटल मेरे सेवेंटी डिटेक्टर है। अब दोस्तों यहाँ पे चैलेंजिंग टास्क आप लोगों के लिए ये होता है कि आपको पता है कि आपके पैनल में कितने डिटेक्टर है, तो आप जो है अगर आप रेगुलर वेबसाइट पर विजिट करें तो आपको पता ही होगा, या फिर आप पैनल की प्रोग्रामिंग में जाके चेक कर सकते हैं कि कितने आपके टोटल जो है डिवाइस वहाँ पर कनेक्टेड है। तो सबसे आसान काम दोस्तों ये होता है कि आपको क्या करना है। अच्छा, इनका जो डाउट था मैं पहले उसकी तरफ लेके चलता हूँ कि केबल गया हुआ है और कटिंग है, पता नहीं चल रहा है। अगर केबल दोस्तों कहीं कट है तो कट है इन द सेंस वो कहीं ना कहीं किसी चीज में टच हो रहा होगा, ठीक है। तो आप ये देखिए कि आपका कितना जो है डिवाइस है वो नो रिस्पॉन्स में है। नो रिस्पॉन्स का मतलब दोस्तों क्या होता है? नो रिस्पॉन्स का मतलब उसको आ, कहीं से सप्लाई नहीं मिल रहा है और डिटेक्टर का, डिटेक्टर की एड्रेसिंग जो है पैनल में है लेकिन उसको सप्लाई नहीं मिल रहा, तो ये होता है नो आंसर। या दोस्तों एक, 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 एक प्रॉब्लम आती है आपके आ, Cable Break का आता है, या loop one loop open, loop open का जो ट्रबल आता है। तो मोस्टली लूप ओपन का ट्रबल अगर है वहां पर पैनल पे तो कौन से डिवाइस पर है, कितने डिवाइस है, वो पता, वहां आप जो है इजीली पता कर सकते हैं। चलिए, अगर मान लीजिए अभी तो फिलहाल मैं आपको यहाँ पर ये बताता हूँ, थोड़ी देर बाद मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर आपके पैनल का जो Cable Break है वो कैसे मालूम पड़ेगा। थोड़ा सा वीडियो में बने रहिए।